नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले मैं अपने सभी दर्शकों का इस चैनल पर स्वागत करता हूं। जैसा कि हम सभी को पता है कि हमारी इस धरती पर जो है लाखों की संख्या में ऐसे पेड़ पौधे, ऐसे घास फूस मौजूद होते हैं जिनका अस्तित्व जो प्राचीन काल से ही है। लेकिन आजकल उस पेड़ पौधों का जो उनके गुण होते हैं, जो उनके अस्तित्व होते हैं, लोग भूलते जा रहे हैं। और कुछ ऐसे भी ऋषि महात्मा साधु लोग हैं जो उनके बारे में बड़े ही अच्छे से उन पेड़ पौधों के बारे में जानते हैं, लेकिन वे लोग सही तरीके से बताते नहीं। लेकिन जैसे भी मेरे को इन पेड़ पौधे के बारे में कोई भी नई जानकारी मिलती है, मैं इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से मैं आप लोगों के पास तक पहुंचाने का काम करता हूं। तो आज किस वीडियो में मैं आप लोगों को एक बहुत ही ज़बरदस्त पेड़ पौधे के बारे में बात करूंगा। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को लेकर के आया हूं अतिबला। जी हाँ, अतिबला का पौधा शायद आपको स्क्रीन पर बहुत ही अच्छे से भली बात दिखाई दे रहा होगा। इसके फूल भी होते, इसके फल भी होते, सब कुछ होते, पत्ते जड़ सब होते और इसके पंचांग का हर तरीके से इस्तेमाल होता है। और यह अतिबला एक ऐसा जो है पुष्प है, ऐसा यह एक जो है प्लांट है अतिबला कि जिसका इतना ज़बरदस्त चमत्कारी उपाय है कि औषधि गुण भी इसके होते हैं, साथ ही साथ इसके तंत्र मंत्र में भी उपाय किए जाते हैं। अर्थात तंत्र शास्त्र से वेद शास्त्रों विविध धार्मिक उपाय भी इसके बहुत ही अच्छे खासे होते हैं। तो कोई से कोई भी पेड़ पौधे होते हैं वह नेचुरली है, गॉड गिफ्टेड होते हैं और हर प्रकार के पेड़ पौधे में दोनों तरीके से गुण पाए जाते हैं। एक तो दवा का काम करता है, दूसरा उसमें दुआ भी होती है। इसलिए आज की इस वीडियो में मैं जो अतिबला का फायदे के बारे में बात करने वाला हूं, आपके लिए बहुत ही ज़रूरी जानकारी है। आखिर अतिबला किस तरीके से सेवन करने से क्या लाभ होते हैं, अतिबला को क्या नुकसान हो सकते हैं, कैसे इस्तेमाल करें, इन सब चीज़ों के बारे में बहुत विशेष तरीके से और सरल भाषा में मैं आपको जानकारी दूंगा। वैसे अतिबला का जो पुष्प होता है, पीले रंग का सुंदर फूलों वाला एक पौधा है, जिसका इस्तेमाल जो अनेक प्रकार के स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं को इलाज करने के लिए किया जाता है। साथ ही साथ इसी पुष्प का जो है तंत्र शास्त्र में भी प्रयोग किया जाता है। अतिबला जो है पीले फूल वाला एक बेहतर सुंदर पौधा होता है। इसके पत्तों का स्वाद हल्का तीखा व कड़वा होता है। कहीं कहीं पर तो इसे कंघी के नाम से भी जाना जाता है। और अतिबला में जो है बहुत सारे ऐसे अनगिनत हमारे हेल्थ को, हमारे स्वास्थ्य को सही रखने के लिए कुछ ऐसे ज़बरदस्त अपने गुण पाए जाते हैं। और हजारों साल से आयुर्वेद में कई प्रकार की दवाएं बनाने के लिए अतिबला का इस्तेमाल किया जा रहा है। ये जो महंगी महंगी कंपनियां हैं कुछ ऐसे दवाएं बनाती हैं जिसमें अतिबला का इस्तेमाल करके हम लोगों को उसी को टैबलेट के फॉर्म में अलग-अलग कुछ केमिकल के साथ इस्तेमाल करके महंगे महंगे दामों पर बेचा करते हैं। लेकिन अगर आपको ये अतिबला का पौधे के पत्ता फूल या बीज में कोई भी अगर आपको मिल जाता है तो इसका इस्तेमाल अवश्य करिएगा, क्योंकि इसमें जो स्वास्थ्यवर्धक गुण पाए जाते हैं वे हमारे लिए बहुत ही ज़बरदस्त होते हैं। इसका इस्तेमाल जो है घरेलू उपचार के रूप में भली भांति कर सकते हैं। और आजकल तो मार्केट में हर्बल में जो है अतिबला के पत्तों का चूर्ण भी मिलता है, इसका रस भी मिलता है, इसका बीज बहुत आसानी से मिल जाते हैं। जहाँ पर भी हर्बल्स का शॉप होगा आप वहाँ पर एक बार ढूंढने का कोशिश करिए, बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं। वैसे अब हम लोग जान लेते हैं आखिर ये अतिबला के जो आयुर्वेदिक उपाय होते हैं, जो हमारे स्वास्थ्य वर्धक इसके गुण होते हैं, आखिर किन किन बीमारियों में कारगर होते हैं। कुछ लोग तो अतिबला के कम से कम सौ बीमारियों से अधिक जो है दावा करते हैं कि यह ठीक कर सकता है, लेकिन मैं उन सभी बीमारियों के बारे में तो मैं नहीं बात करने वाला, बस खास तरीके से चार या पांच ऐसी जो बीमारियां होती हैं जिनमें यह अतिबला का जो पौधा बहुत ही ज़बरदस्त घातक सिद्ध होता है और यह जो है मर्दानगी को सबसे बेस्ट जो इम्प्रूव करता है। इस चीज़ को तो इम्प्रूव कर ही लीजिए इस चीज़ को, लेकिन रह गई बात आखिर कैसे इस्तेमाल करना है, तो चलिए धीरे धीरे हम लोग समझ लेते हैं आखिर ये किस बीमारी में कैसे कारगर होता है। पहला नंबर का इस बीमारी का अगर नाम की बात किया जाए तो यह होता है पाइल्स की समस्या, बवासीर जिसे कहते हैं। पाइल्स मतलब मल त्यागते समय दर्द होना, वहाँ से जो है ब्लड निकलना, ऐसी जो है कुछ समस्याएं होती है। और ये बवासीर जब हो जाता है इस स्थिति में मरीज जो है छुप छुप के दवाई कराता है, कितने लोग तो ऑपरेशन भी करा लेते हैं और उस स्थिति में भी ये अतिबला का जो है ये बवासीर ख़त्म नहीं होता है। तो लेकिन एलोपैथी में अंग्रेजी दवाई में कोई बवासीर का उपाय नहीं होता, लेकिन यदि वह व्यक्ति वह जो पेशेंट अगर अतिबला का और आयुर्वेदिक उपाय करता तो जड़ से ही समाप्त करता, जिसमें अतिबला खास है। अतिबला के बीजों में क्या होता है कि बवासीर के लक्षणों को कम करने वाले खास गुण पाए जाते हैं। इसका सेवन करने से इसका जो घाव होता है जल्द ही ठीक हो जाता है और दर्द भी कम हो जाता है, जो बवासीर में बहुत ही उपयोगी होते हैं इसके जो बीज होते हैं। ठीक है, इस वीडियो का लास्ट में मैं भली भांति समझाऊंगा कि किस तरीके से किस किस तरीके से कितना सेवन करना चाहिए। पहले हम लोग समझ लेते हैं आखिर किन किन बीमारियों में यह जो कारगर होता है। दूसरा नंबर का जो उपाय है, ये अतिबला का इस्तेमाल करने से यह जो ब्लड शुगर लेवल को बिल्कुल ही नॉर्मल कर देता है। अतिबला जो शरीर में जाकर के एक एंटी डायबिटिक कंपाउंड का काम करता है। इसके पत्तों के सेवन करने से जो बॉडी में इंसुलिन की मात्रा रहती है वो जो कम होती रहती है उसको उत्तेजित करता रहता है, जिससे रक्त में जो है शर्करा की मात्रा, जो शुगर का लेवल जो है चढ़ गया रहता है उसको क्या करता है, डाउन कर देता है। लेकिन जिसका ब्लड शुगर जो डाउन रहता है, लो रहता है, वे लोग जो है अतिबला का इस्तेमाल बिल्कुल ही नहीं करें। साथ ही साथ यह अतिबला उन पेशेंट के लिए भी, उन लोगों के लिए भी अच्छा खासा कारगर होता है जिनके जो स्टमक में, जिनके पेट में, जिनके गुर्दे में जो पथरी बन गई रहती है।
पथरी को कम करने में यह बहुत ही अच्छा खासा प्रभावी है अतिबला। आयुर्वेद के अनुसार जो है अतिबला के पत्तों तथा जड़ों में दोनों में एक ऐसा खास प्रकार का तत्व होता है जिनसे पथरी बनने की समस्या कम हो जाती है। इन तत्वों के प्रभाव से वह पथरी जो है पेशाब में घुलने लगती है और धीरे-धीरे वह शरीर से बाहर आ जाता है। तो इस प्रकार से पथरी अगर समस्या रहती है तो उसमें अतिबला का सेवन अति फायदेमंद हो सकता है। अगला नंबर का जो इस्तेमाल है इसका, अतिबला से आपको खांसी के भी निजात मिल सकते हैं, मतलब खांसी की समस्या से मुक्ति मिल सकती है। अतिबला में जो क्या होता है कि बलगम जो रहता है बिल्कुल कफ रहता है, बिल्कुल गाढ़ा रहता है, लेकिन अतिबला का इस्तेमाल करने से इसको जो बलगम को जो पतला करने वाला इसमें गुण पाए जाते हैं। इसका सेवन करने से क्या होता है, खांसी के साथ साथ अंदर जो जमी बलगम रहती है वो बाहर निकल जाती है। कुछ लोगों को तो कफ से वो सांस लेने वाली ऐसी अनेक प्रकार की जो मशीन का भी इस्तेमाल करता है और काफ़ी लंबे समय तक, लेकिन अगर अतिबला का इस्तेमाल करते हैं तो कफ की समस्या तो कभी भी नहीं हो सकती। इससे खांसी की समस्या के रोग को जड़ से इलाज होता है। हालांकि अतिबला से प्राप्त होने वाले उपरोक्त लाभ जो है बहुत तरीके से अलग-अलग डॉक्टर लोग देते हैं, लेकिन जो है यह डिपेंड करता है कि अलग-अलग तरीके से जो अलग-अलग बीमारियों में कार होता है। लेकिन यदि आप खांसी के लिए चाहते हैं तो अतिबला का इस्तेमाल बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। इस तरीके से अतिबला, अब हम लोग बात कर लेते हैं सबसे ज़बरदस्त जो उपाय है अतिबला। नाम से ही पता चला अति बला, मतलब अति मतलब होता है बहुत ही अधिक, बला मतलब बलशाली, मतलब अत्यधिक बलशाली वाला ये पौधा। छोटा पौधा जरूर है लेकिन अत्यधिक बलशाली वाला पौधा। मतलब अगर कोई पुरुष की मर्दानगी जो है खत्म हो चुकी, नपुंसकता का शिकार बन रहा है, तो इस स्थिति में वह व्यक्ति जो नपुंसकता मर्दानगी को वापस करने, अपने स्टेमिना को इंक्रीज करने के लिए यदि वह पुरुष अतिबला का इस्तेमाल करता है तो उसकी स्टेमिना बिल्कुल ही वापस आ जाती है और बस अपने जीवन में जो मौज करना चाहिए, जो ऐश करना चाहिए, जो उसकी जवानी रहती, यूथ रहती, जो ख़त्म होने की कगार पर रहती, फिर से वह वापस आ जाती, क्योंकि अतिबला में होता है दस घोड़ों की शक्ति के बराबर बल दे देता है। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं अतिबला का अगर इस्तेमाल गलत तरीके से करते हैं तो क्या हो सकता है, क्योंकि अतिबला तो अगर एक दवा के रूप में लिमिट मात्रा में सेवन करते जितना बताया जाता है तो आपके लिए बेहतर होता है, लेकिन यदि ज़्यादा कर लेते हैं तो उसके कारण कुछ नुकसान हो सकते हैं, जैसे पेट में दर्द हो सकता है, सिर में दर्द की समस्या हो सकती है, सीने में कभी-कभी जलन या कभी-कभी उल्टी जैसा फील हो सकता है, तो नॉर्मल सी है, है। लेकिन अतिबला का रहेगी बात, आखिर उपयोग कैसे करना, लिमिट मात्रा में दवा के तरीके से यदि आप लेते हैं तो बहुत ही बेशक फायदेमंद होगा। सबसे पहला नंबर की बात है कि अतिबला को यदि आप चाहें तो काढ़ा बना करके इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके काढ़ा को 20 से 30 एमएल बस आपको इस्तेमाल करना है। दूसरा नंबर का जो इसका इस्तेमाल करने का तरीका है, इसके पत्तों के चूर्ण को, इसके पत्ता का चूर्ण भी आपको मार्केट में भली भांति मिल जाते हैं, तो उसके चूर्ण को आधा से एक चम्मच गर्म पानी के साथ में आप जो है लेना शुरू कर दें। शुरुआत में आप जो आधा चम्मच लें, धीरे धीरे उसकी कैपेसिटी बढ़ा करके एक चम्मच तक कर सकते हैं। ठीक है, आपको यदि अतिबला जो है ताज़ा ताज़ा उसका अगर उसका पत्ता मिल जाता है तो उसके पत्तों का रस जो है आधा से एक चम्मच, ज़्यादा नहीं, आधा से एक चम्मच गर्म पानी के साथ सुबह सुबह आप लेते हैं तो अच्छा खासा फायदेमंद होता है। अतिबला वैसे भी किसी भी तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे इसको जड़ मिल को मिल जाता है, चाहे छाल का मिल जाता है, चाहे पत्तों को मिल जाता है, किसी भी तरीके से जो आप जो है कारगर ले सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको त्वचा संबंधी कुछ इसका इस्तेमाल करना है, क्योंकि यह स्किन संबंधी इन्फेक्शन में भी अच्छा खासा कारगर होता है, मतलब कहीं पर चोट लग गई है, कट पिट गया हो, दाद खज खुजली है, उस जगह पर जो आप क्या कर सकते हैं, इसके जड़ का, छाल का या पत्तों का जो लेप का बना करके आप वहाँ पर जो लगा सकते हैं। ठीक है, कटा पीटा रहता तो बिल्कुल ही ठीक हो जाता। वैसे लगभग जो है सभी कुछ ऐसे पेड़ पौधे होते हैं, अधिकांश ऐसे जो घास फूस होते हैं जिनको पत्तों का लेप बना करके अगर आप लगाते हैं तो वहाँ पर कटा पीटा तो ठीक ही हो जाता है। लेकिन सब मैं पेड़ पौधों की गारंटी नहीं दे सकते हैं, लेकिन अधिकांश जो जड़ी बूटियाँ होती है वो स्किन में कारगर होती है, जिसमें से अतिबला जो है एक बहुत ही विशेष प्रकार का पौधा होता है। ठीक है, तो इस तरीके से यह जो अतिबला होता है बहुत ही ज़बरदस्त पौधा होता है। अगर आपके कहीं अगल-बगल में मिल जाता है तो बड़ी अच्छी बात है, नहीं तो आप जो ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। आपके दुकान पर, आपके कहीं चौराहे पर, अगल-बगल कहीं ना कहीं आपको हर्बल वाली कुछ दुकानें ज़रूर ही होंगी, आप वहाँ से जो अतिबला का चूर्ण का इस्तेमाल कर सकते हैं ख़रीद करके। अगर आपको कहीं पर मिल जाता है आपके खेत खलिहान में तो आप वहाँ से आप उसको ला करके फ्रेश फ्रेश यूज कर सकते हैं, तो आपके लिए बेहतरीन रिस्पांस दे सकता है। कम से कम आप एक महीना से दो महीना अगर आप इसका लगातार इस्तेमाल कर लेते हैं तो आपको अनेक प्रकार के ऐसे जो गंभीर समस्याओं से भी राहत दे सकते हैं। कुछ ऐसी भी बीमारियां रहती कि जो हमारे शरीर में उत्पन्न होने वाले रहते हैं, कुछ दिनों बाद जो है उभरना शुरू होने वाले रहते हैं, लेकिन हमें उन्हें पता नहीं होता। उस स्थिति में भी अगर आप अतिबला का सेवन करते हैं तो वह बीमारी जो गंभीर समस्या से आप जूझने वाले होते हैं बिल्कुल ही आपको नहीं जूझना पड़ेगा, वहीं पर से वो बिल्कुल ही डाउन कर देता है। इस तरीके से कोई भी जड़ी बूटी होती है, कोई भी पेड़ पौधे होते हैं, उनके भी अपने महत्व होते हैं। ठीक उसी प्रकार से यह अतिबला भी है। आप अतिबला का पौधा अगर कहीं पर मिलता है तो आप ज़रूर एक बार इस्तेमाल कर सकते हैं।